सो हे गाइस, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे, अच्छे से होंगे। सो जैसा कि आप लोगों को पता है कि जो नीट यूजी सेशन 2022 की जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन है वो आप लोग आज यानी तेरह अक्टूबर से लेकर सिक्सटीन ऑफ अक्टूबर तक कर सकते हो। तो यहाँ पर हम स्टेप वाइज डिस्कस करेंगे आपको कैसे ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करनी है नीट यूजी के लिए। सबसे पहले आपको अपने क्रोम ब्राउज़र में जाना है, उसके बाद JkBOPEE की ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको आना है। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो, जब आप नीचे जाओगे तो नीचे आपको एक टैब मिलेगा NEET UG session slash Ayush, click here to apply online. तो इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो राइट साइड में आपको जो आपका क्रोम ब्राउज़र है तीन डॉट्स मिलेंगे, इस पर आपको क्लिक करना है क्योंकि हमको डेस्कटॉप साइट ऑन करनी है। तो डेस्कटॉप साइट हमने ऑन की है, यहाँ पर आप देख सकते हो या आप खुद भी कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो आपकी जो रजिस्ट्रेशन डेट है वो तेरह अक्टूबर है और लास्ट डेट सिक्सटीन अक्टूबर है और डॉक्यूमेंट्स भी आपको इसी टाइम गैप में अपलोड करने हैं। यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शंस हैं, आप खुद पढ़ लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आप नीचे देख सकते हो एक ऑप्शन आपको मिलेगा क्लिक here to apply, यहाँ पर नीचे लेफ्ट साइड में क्लिक here to apply, तो इस पर आपको क्लिक करना है अगर आप लोगों ने अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं की है। उसके बाद यहाँ पर फिर कुछ इंस्ट्रक्शंस हैं, आप इनको एक बार पढ़ लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको चेक बॉक्स मिलेगा, तो इस पर आपको क्लिक करना है और अप्लाई पे क्लिक करना है। सो यहाँ पर आप देख सकते हो अप्लाई पे हमने क्लिक किया है तो आपका जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म है वो यहाँ पर ओपन हो चुका है। सबसे पहले यहाँ पर आप देख सकते हो नीट यूजी रोल नंबर, उसके बाद all India NEET UG score out of seven twenty, उसके बाद all India NEET UG rank, उसके बाद डीओबी मेंशन करनी है, उसके बाद जेंडर, उसके बाद टेन प्लस टू आपने कंप्लीट कब किया है, तो ये डेट आपको मार्कशीट पे मिलेगी ट्वेल्थ की मार्कशीट पर। उसके बाद मैक्सिमम मार्क्स कितने थे, आपने कितने ऑब्टेन किए हैं और परसेंटेज आपकी क्या आई है। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो कि आपके इंग्लिश में कितने, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो में कितने हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट स्टेप है अप्लाइंग इन कैटेगरी, यहाँ पर आपको कैटेगरी सिलेक्ट करनी है like open merit, S C, S T, O S C, R B A, L C, I B, C D P, S P, J K P M, P and B and E W S and P S P. तो ये कैटेगरीज है यहाँ पर मेंशन करना जो भी आपके पास रिजर्व्ड कैटेगरी होगी। उसके बाद ईमेल एंड कंफर्म ईमेल, यहाँ पर वही ईमेल मेंशन करना जो आपके फ़ोन में लॉगिन होगा, जो एक्टिव ईमेल होगा वही प्लीज़ मेंशन करना, क्योंकि आपके ईमेल पे एक्टिवेशन लिंक JkBOPEE वाले भेजेंगे। उस एक्टिवेशन लिंक पे क्लिक करने के बाद ही आप अपना अकाउंट एक्टिवेट कर पाओगे JkBOPEE का अकाउंट, और वो अकाउंट आपको रिक्वायर्ड है फिर चॉइस फिलिंग के टाइम भी, और जब आप प्रेफरेंसेस सबमिट करोगे यानी ऑनलाइन जब आपका फर्स्ट राउंड होगा काउंसलिंग का। अभी आपको रजिस्ट्रेशन करनी है, इसके बाद आपका provisional UT merit list release होगा।
सो नेक्स्ट यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर देना है। ओके, सो मोबाइल नंबर भी वही देना जो अभी एक्टिव होगा। यहाँ पर वैलिड कैटेगरी सर्टिफिकेट अगर आपके पास है तो यस आप कीजिए। अगर आप रेजिडेंट जम्मू एंड कश्मीर से हैं तो यहाँ पर जम्मू एंड कश्मीर या यूटी लद्दाख से, तो इस हिसाब से यहाँ पर आप देख सकते हो। पीडब्ल्यूडी यानी पर्सन विद डिसेबिलिटी जो हैंडीकैप्ड हैं, अगर आप में से कोई हैं तो यस कीजिए, अगर नहीं तो नो। उसके बाद आपकी डोमिसाइल सर्टिफिकेट कब इशू की गई है, ये डेट आपको अपनी डोमिसाइल सर्टिफिकेट पे मिलेगी। उसके बाद वेरिफिकेशन कोड यहाँ पर आपको मेंशन करना है और सबमिट करना है। सबमिट करने के बाद यहाँ पर एक प्रीव्यू पेज आपके सामने ओपन होगा। तो प्रीव्यू पेज पे आपको देखना है कि जो मैंने डिटेल्स दी हैं क्या ये सही हैं। अगर कोई गलत आप लोगों ने डिटेल्स दी होगी तो आप एडिट कर सकते हो। एडिट करने के बाद आप फाइनल सबमिट करोगे। जब भी आप फाइनल सबमिट करोगे तो यहाँ पर आपका यूज़र नेम जनरेट होगा और यूज़र नेम आपका नीट यूजी रोल नंबर होगा। सो जो ये पॉइंट्स हैं ये ध्यान से सुनिए। सबमिट करने के बाद आपका यूज़र नेम जनरेट होगा और वो आपका रोल नंबर होगा। और इसी टाइम आपको एक मेल मिलेगी अपने जीमेल में, वहाँ पर एक लिंक होगी जिसको हम एक्टिवेशन लिंक कहते हैं और वहाँ पर आपको एक ओटीपी भी मिलेगा। ओके, सो प्लीज़ अच्छी तरीके से सुनना। आ, एक तो आपको लिंक मिलेगी और एक ओटीपी। जब आप लिंक पे क्लिक करोगे, ओके, उस लिंक पे आपको क्लिक करना है तो एक और वहाँ पर पेज ओपन हो जाएगा। वहाँ पर आपसे मांगा जाएगा एक तो ओटीपी, उसके बाद न्यू पासवर्ड रखना है एंड कन्फर्म आपको न्यू पासवर्ड करना है। सो, सबसे पहले आपको ओटीपी देना है, उसके बाद यहाँ पर कुछ पासवर्ड दीजिए आपको रखना है, उसके बाद वही पासवर्ड कंफर्म करना है। तो पासवर्ड याद रखना, किसी किताब पे लिखना भी, क्योंकि पासवर्ड बहुत सारे बच्चे भूल भी जाते हैं। सो, एक तो ओटीपी, ओटीपी कहाँ पर मिलेगा? मेल में। ओके, जहाँ पर एक्टिवेशन लिंक होगी वहीं पर आपको ओटीपी मिलेगा। एक तो जब आप लिंक पे क्लिक करोगे, ओके, लिंक पे जब आप क्लिक करोगे तो जो ओपन होगा पेज, वहाँ पर आपको ओटीपी दे, देना है जो मेल में होगा, और न्यू पासवर्ड आपको खुद से रखना है और यहाँ पर आपको सबमिट करना है। सबमिट करने के बाद आपका अकाउंट क्या हो गया, आपका अकाउंट बन गया। उसके बाद आपको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के लिए जैसे मैंने बोला, एक तो यूज़र नेम आपको यहाँ पर रिक्वायर्ड है। यूज़र नेम आपका नीट यूजी रोल नंबर होगा। जब आप वहाँ पर सबमिट करोगे रजिस्ट्रेशन फॉर्म तो वहीं पर आपका यूज़र नेम जनरेट होगा, वो आपका नीट का रोल नंबर होगा। और पासवर्ड क्या है, पासवर्ड जो आप खुद रखोगे। अभी मैंने बोला जब आप लिंक पे क्लिक करोगे, लिंक पे क्लिक करने के बाद वहाँ पर एक पेज ओपन हो जाएगा, वहाँ पर आपको ओटीपी मेंशन करना है और पासवर्ड खुद से रखना है और वो पासवर्ड याद रखना है, वही पासवर्ड यहाँ पर देना है एंड वेरिफिकेशन कोड देकर लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद सिंपली आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं। डॉक्यूमेंट्स आपको अपलोड करने हैं जिसमें आपकी डोमिसाइल सर्टिफिकेट है, टेन प्लस टू मार्कशीट है, डीओबी सर्टिफिकेट है, उसके बाद आपके पास कोई रिजर्व कैटेगरी सर्टिफिकेट है तो वो भी आपको अपलोड करनी है एंड आपका NEET UG score card. So यही कुछ डॉक्यूमेंट्स हैं जो आपको अपलोड करने हैं। अगर कोई फिजिकली चैलेंज्ड पर्सन है उसके लिए जो पीडब्ल्यूडी सर्टिफिकेट है वो अपलोड करनी है, या अगर कोई एस कॉमर्स में पुअर एंड बैकवर्ड की जो दस सीट्स हैं उनके लिए अप्लाई करना चाहता है तो उसको पुअर एंड बैकवर्ड सर्टिफिकेट भी अपलोड करनी है। सो यही कुछ डॉक्यूमेंट्स आपको अपलोड करने हैं। तो इन डॉक्यूमेंट्स को आप कैसे यहाँ पर तैयार करोगे, सबसे पहले डॉक्यूमेंट्स को अपने पास आप रखिएगा, उनकी फ़ोटोकॉपी यानी आप कैमरा अपना फ़ोन का ओपन कीजिए और फ़ोटोज़ उनकी लीजिए। उसके बाद एक PDF converter app Play Store से डाउनलोड करना और उनको पीडीएफ में कन्वर्ट करना, लेकिन साइज़ उनका होना चाहिए अराउंड 150 के बी, मीन्स कि 100 से लेकर 200 के बी के बीच में उनका साइज़ होना चाहिए। फिर आप अपलोड कीजिए, अपलोड बटन पे क्लिक करके वो आपको सीधे ही अपनी जो फाइल मैनेजर होगा वहाँ पर लेकर जाएगा एंड वहाँ से आपको सिलेक्ट करने हैं डॉक्यूमेंट्स अपनी अपनी जगह, डोमिसाइल के जो जहाँ पर डोमिसाइल का ऑप्शन होगा वहाँ पर डोमिसाइल सर्टिफिकेट ही अपलोड करनी है और जहाँ पर मार्कशीट का ऑप्शन होगा वहाँ पर मार्कशीट ही आपको अपलोड करना है। सो यही कुछ दो चार इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। लाइक सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करनी है, वहाँ पर यूज़र नेम जनरेट होगा, फिर जीमेल में जाना है, वहाँ पर लिंक मिलेगी, लिंक पे क्लिक करना है, एक पेज ओपन हो जाएगा, उसमें ओटीपी देना है। ओटीपी आपको उसी मेल में मिलेगा जो JkBOPEE आपको फॉरवर्ड करेगा। ओटीपी देना है और नया पासवर्ड रखना है। पासवर्ड याद रखना और लिखना भी किसी पेज पे, क्योंकि पासवर्ड बच्चे भूल जाते हैं अक्सर। सो पासवर्ड देना जो भी आप रखोगे, पासवर्ड खुद रखना है। फिर लॉगिन आपको करना है, वापस आप JkBOPEE की ऑफिशियल वेबसाइट पे आना है, लॉगिन करना है। लॉगिन यहाँ पर user name and password required हैं। सो यहाँ पर यही कुछ इंपॉर्टेंट स्टेप्स हैं। सो लॉगिन आप यहाँ पर करोगे, फिर जब आप पहले रजिस्ट्रेशन फॉर्म भरोगे, उसके बाद लिंक पे क्लिक करोगे, अपना अकाउंट बनाओगे, उसके बाद यहाँ पर click here to log in if already registered, फिर इस पे क्लिक करना है। अगर किसी बच्चे को एक्टिवेशन लिंक नहीं मिलती है जीमेल में तो वो इस पे क्लिक करेगा, लेकिन पहले कुछ टाइम वेट करना, लिंक आपको भेजी जाएगी। अगर आपको नहीं मिलती है फिर इस पर क्लिक करना।